डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। 29 तारीख को शनि महाराज राशि परिवर्तन करेंगे और एक ही राशि में आ जाएंगे मंगल के साथ। मंगल शनि की युति यूजुअली थोड़ी प्रॉब्लमेटिक होती है। दोनों ही एक तरह से उग्र स्वभाव के ग्रह हैं, पाप ग्रह कहा जाता है इनको, लेकिन इस नाम पर नहीं जाना चाहिए। बहुत अच्छे फल भी देते हैं मंगल और शनि दोनों ही, लेकिन जब भी दो ग्रह यानी कि शनि और मंगल साथ में बैठते हैं किसी राशि में, किसी भाव में, तो एक तो ये आपस में अनकंफर्टेबल होते हैं क्योंकि दोनों ही एक तरह से अपना डोमिनेंस स्थापित करने की कोशिश करते हैं। मंगल ग्रहों के सेनापति हैं और वहीं शनि एक न्यायाधीश हैं। दोनों ही एक दूसरे की बात सुनने को राज़ी नहीं होते। दोनों ही एक दूसरे के ऊपर आधिपत्य, एक दूसरे के ऊपर डोमिनेंस हमेशा से स्थापित करना चाहते हैं। तो जब ये दोनों ग्रह साथ में आएंगे 29 तारीख को, क्योंकि शनि महाराज राशि परिवर्तन करके कुंभ में प्रवेश कर जाएंगे और मंगल ऑलरेडी कुंभ में है और 17 तारीख तक मंगल यहीं पे रहेंगे, तो ये 18-19 दिनों का समय जब मंगल और शनि साथ में रहेंगे तो बहुत चीज़ों में बदलाव आएगा। किसी लग्न राशि के लिए अच्छा होगा, किसी लग्न या राशि के लिए ये थोड़ा सा नकारात्मक रहेगा। तो इसी बात पर चर्चा करेंगे कि अगले 18-19 दिन मंगल शनि का जो यह युति हो रही है इसका क्या प्रभाव रहेगा मेष से लेकर मीन लग्न पर। यह राशिफल लग्न पर आधारित है, लेकिन यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो राशि से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं क्योंकि एक सामान्य विश्लेषण है। तो शुरू करते हैं इस राशिफल का मेष लग्न के साथ। बात करते हैं मेष लग्न के साथ। मेष लग्न के लिए जब ये योग होगा, ये जो युति होगी शनि और मंगल की, ये लग्न से 11वें भाव में होगी। 11वां भाव एक ऐसा भाव है जहाँ पे सारे ही ग्रह अच्छा प्रभाव देते हैं, मैं कई बार बता चुका हूँ। और जो थोड़े दुष्ट ग्रह होते हैं, थोड़े पाप ग्रह होते हैं, वो और अच्छा प्रभाव देते हैं। राहु, मंगल, शनि, सूर्य, बहुत हद तक केतु भी यहाँ पर अच्छा प्रभाव देते हैं। तो दो बहुत ही उग्र ग्रह आपके 11वें भाव में बैठेंगे तो ये आपके लिए अच्छा है, भौतिक सुखों की प्राप्ति अवश्य होगी।
लाभ स्थान है और यहाँ पे लाभ स्थान के स्वामी स्वयं होंगे, यानी कि शनिदेव, और उनके साथ होंगे लग्न के स्वामी मंगल, यानी कि आपके पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में आपको लाभ होगा। चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी, रुकी हुई चीज़ें आगे बढ़ेंगी, सक्सेस की प्राप्ति हो सकती है। यह चीज़ काफ़ी अच्छा है। आपका लेड बैक एटीट्यूड नहीं रहेगा, आपके स्वभाव में ही एक उग्रता होगी जो कि अच्छा भी है बुरा भी है। अच्छा किस लिए है? लाभ कमाने के लिए, कंपटीशन के लिए, इन सब चीज़ों के लिए ये बहुत अच्छा है। लेकिन पर्सनल लाइफ में इसी जो उग्रता का है ये एक नकारात्मक प्रभाव भी रहेगा। ये लाभ योग बहुत अच्छा बन रहा है क्योंकि जैसा मैंने बताया लग्न के स्वामी के साथ लाभ स्थान के स्वामी लाभ स्थान में है, तो आपकी कोई इच्छा पूर्ति होगी। आपके कुछ काम अटक रहे थे तो वो इन 18 दिनों में पूरे हो सकते हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है। और क्योंकि शनिदेव कार्यस्थान के भी स्वामी हैं तो कार्य क्षेत्र में भी अचानक से उन्नति के योग बन सकते हैं। लेकिन ये दोनों साथ में जब होते हैं लाभ स्थान में तो व्यक्ति थोड़ा लालची भी हो जाता है, इच्छाएं बहुत बढ़ जाती हैं, लालच बहुत बढ़ जाता है और उसी के कारण कुछ गलत निर्णय अचानक से ले सकते हैं। तो इस चीज़ का आपने सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है कि लालची नहीं बनना। इसका जो एक नकारात्मक प्रभाव रहेगा वो रहेगा लव लाइफ पर, क्योंकि दोनों ही सातवीं दृष्टि डाल रहे हैं पंचम स्थान पर। तो ये 18-19 दिन लव लाइफ के लिए थोड़े से मिले जुले रहने वाले हैं। थोड़ी सी एग्रेसिवनेस उसमें ज़्यादा रहेगी, जिसके कारण संबंधों में थोड़ी दरार भी आ सकती है। और आपके अपने व्यक्तित्व में भी थोड़ा उग्र स्वभाव रहेगा, क्योंकि खुद आपके लग्न के स्वामी हैं मंगल और शनि के साथ बैठे हैं और केतु से भी पंचम है, केतु की दृष्टि भी पड़ रही है। तो क्योंकि आपके लग्न के स्वामी इन्वॉल्व हैं, इसीलिए थोड़ा आपका गुस्सा भी ज़्यादा रहेगा और आपके इमोशंस में भी एक उग्रता रहेगी, क्योंकि पंचम भाव एक तरह का आपका थॉट प्रोसेस भी बताता है। तो भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए 18-19 दिन बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये जो गुस्सा है इससे आपको बचना है, वरना आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इन 18-19 दिनों में आपकी सेहत पर भी आपको थोड़ा ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है, लेकिन पैसा भी आपके पास अच्छा खासा आएगा। प्रयत्न करेंगे पैसा अवश्य आएगा। आपको एक छोटा सा उपाय बता देता हूँ। आपको उनतीस तारीख या तीस तारीख को शिवलिंग पर पंचामृत से अभिषेक करना है। आपके लिए यही सबसे अच्छा उपाय रहेगा। इसी से जो भी नकारात्मक प्रभाव हैं वो इस योग के आपके लिए कम हो जाएंगे। अब चलते हैं वृषभ लग्न की तरफ। आपके लिए शनि मंगल की युति हो रही है 10वें घर में, यानी कि कार्य स्थान में। अच्छा है।
यहाँ पर दो उग्र ग्रह साफ बता रहा है कि आपका एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड रहने वाला है अपने कार्य क्षेत्र में। एग्रेसिव एटीट्यूड रहेगा, जिसके कारण आप अपने सारे के सारे कार्य बहुत अच्छी तरह से संभाल लेंगे। ये जो 18-19 दिन आने वाले हैं आपके करियर के लिए बहुत अच्छे रहने वाले हैं। आप कुछ ना कुछ बहुत अच्छा अपने करियर में इस समय अचीव कर सकते हैं। क्योंकि मंगल 12वें स्थान के स्वामी हैं, तो जो लोग बाहर से संबंधित काम करते हैं, एमएनसीज में काम करते हैं, उनके लिए तो ये 18-19 दिन अत्यंत महत्वपूर्ण भी है, अत्यंत शुभ भी है। साथ ही में शनिदेव भाग्य स्थान के स्वामी हैं और 10वें घर में बैठे हैं, तो एक कर्म धर्माधिपति योग बना रहे हैं। तो अगले 18-19 दिन आपको सबसे ज़्यादा फोकस अपने करियर पे करना है, क्योंकि एक गोल्डन पीरियड है, बहुत अच्छा समय है। जो भी आपकी रुकावटें आ रही थी कार्य क्षेत्र में वो दूर हो सकती हैं, आगे बढ़ने का चांस मिल सकता है, भाग्य का साथ मिलेगा, मैनेजमेंट का साथ मिलेगा, बॉसेस का साथ मिलेगा। लेकिन दोनों ही उग्र ग्रह हैं 10वें घर में, तो आपके अंदर एक एग्रेशन रहेगा अपने कार्य क्षेत्र में। कुछ लोगों से वाद विवाद हो सकता है। आप एक परफेक्शनिस्ट रहेंगे, आप चाहेंगे हर काम बहुत अच्छी तरह से हो, लेकिन जब वो नहीं होगा तो आपके कई लोगों से वाद विवाद भी हो सकते हैं। मंगल यहाँ पे दिग्बली है, यानी कि आप पूरी अथॉरिटी रखना चाहेंगे अपने कार्य क्षेत्र में, और यदि कुछ आपको पसंद नहीं आया तो उस चीज़ को लेकर आपके कई लोगों से वाद विवाद भी हो सकते हैं। एक चीज़ जो ये थोड़ी प्रॉब्लमेटिक करेगी, यानी कि मंगल शनि की युति, वो है आपकी पर्सनल लाइफ में, फैमिली लाइफ में, क्योंकि दोनों की सातवीं दृष्टि रहेगी चौथे घर में, तो आपके मातृत्व स्थान का भाव है ये, आपके घर का भाव है ये, तो फैमिली में थोड़ी टेंशन रहेगी, फैमिली में थोड़ी उग्रता रहेगी, फैमिली में थोड़ी लड़ाई झगड़े रह सकते हैं। जहां एक तरफ करियर के फ्रंट पे आप आगे बढ़ेंगे, वहीं फैमिली लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आपको पीछे धकेलेंगी, तो एक द्वंद्व चलेगा। एक तरफ आप भौतिक सुखों की प्राप्ति कर रहे होंगे, वहीं फैमिली लाइफ में कुछ टेंशन चल रही होंगी। तो ये मिला जुला सा प्रभाव रहेगा, क्योंकि कभी-कभी होता है कि फैमिली लाइफ में जो टेंशनें चलती हैं उसके कारण हम बाकी चीज़ों में भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। आपकी माता जी की सेहत का भी आपको बहुत ध्यान देना है, क्योंकि दोनों ही उग्र ग्रह हैं और चौथे भाव को देख रहे हैं। शनि महाराज स्पेशली चौथे भाव के लिए, चंद्रमा जिसके कारक हैं उनके लिए अच्छे फल नहीं देते, तो आपकी माता जी की सेहत पर भी 18-19 दिन में कुछ नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इस चीज़ का भी आपने बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। सातवें भाव के स्वामी भी हैं मंगल, तो जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी अच्छा समय है, लेकिन क्योंकि सातवें भाव के स्वामी हैं तो जो लोग मैरिड हैं उनके बीच में भी आने वाले कुछ दिनों में काफ़ी वाद विवाद और वो भी उग्र स्तर पर जाकर हो सकते हैं। तो आपके लिए ठीक ठाक है, करियर में प्रोग्रेस कर सकते हैं, लेकिन फैमिली लाइफ में, मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत दिक्कतों का सामना कर सकते हैं।
चेस्ट संबंधित रोग और लोअर बॉडी में भी कुछ दिक्कतें रहेंगी। आपके लिए सर्वेष्ट सर्वश्रेष्ठ उपाय यह रहेगा कि आपको शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है उनतीस या तीस तारीख को, और साथ ही में शिवलिंग के सामने बैठ के ही आपको शनि चालीसा और हनुमान चालीसा का एक एक बार पाठ करना है। जेमिनाई यानी कि मिथुन लग्न की तरफ आपके लिए मंगल शनि की जो ये युति हो रही है, ये जो योग हो रहा है, ये होगा नवम भाव में यानी कि भाग्य स्थान में। अब मंगल आपके लिए छठे भाव के स्वामी हैं और लाभ स्थान के स्वामी हैं। छठे भाव का स्वामित्व वैसे भी थोड़ा एग्रेशन लाता है, और क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी हैं वो भाग्य स्थान में बैठेंगे और भाग्य स्थान के स्वामी शनिदेव के साथ बैठेंगे, ये अच्छा है। यानी कि कहीं ना कहीं से अचानक से इन 18-19 दिन में आपको लाभ की प्राप्ति होगी, कुछ अच्छा प्राप्त होगा, कुछ ऐसी न्यूज़ मिलेगी जिसका आप वेट कर रहे थे और वह चीज़ आपको काफ़ी सकारात्मक फील कराएगी। शनिदेव खुद भाग्य स्थान के स्वामी हैं, यानी कि भाग्य का साथ आपको लाभ अर्जित करने के लिए तो प्राप्त होगा, लेकिन इस समय में आपके अपने बड़ों से काफ़ी वाद विवाद होंगे, वो प्रोफेशनल लाइफ में हो या पर्सनल लाइफ में। पर्सनल लाइफ की बात करें तो घर के बड़ों से आपके वाद विवाद होंगे, कई चीज़ों को लेकर हो सकते हैं, ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, घर में किसी की अथॉरिटी, किसकी अथॉरिटी चलेगी इसके कारण हो सकते हैं, प्रॉपर्टी को लेकर हो सकते हैं। और जहाँ पे काम करते हैं वहाँ पे भी बॉसेस से, मैनेजमेंट से काफ़ी वाद विवाद, काफ़ी ईगो क्लैशेस हो सकते हैं। आपका अपने भाई बहनों से संबंध भी थोड़ा बिगड़ सकता है इन 18-19 दिनों में। तो कोशिश कीजिएगा यदि इन आने वाले दिनों में यदि आपका अपने भाई बहन से, अपने घर के बड़ों से कुछ भी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पे वाद विवाद हो रहा है, तो अपने आप को उस सिचुएशन से विड्रॉ कर लीजिएगा, क्योंकि एक बार जब आपके आर्ग्यूमेंट्स स्टार्ट हुए तो वो उग्र स्तर पर और उसके बाद निम्न स्तर पर पहुंच जाएंगे। ऐसी बातें बोली जाएंगी जो आप नहीं बोलना चाहते थे, लेकिन जब हम गुस्से में होते हैं हम क्या कहते हैं हमें खुद ही नहीं पता चलता। तो कोशिश कीजिएगा कि ऐसी बातें या ऐसी सिचुएशन से अपने आप को आप विड्रॉ कर लें। भाई बहनों से स्पेशली स्पेशली आपका काफ़ी वाद विवाद हो सकता है। किसी यात्रा पे जाते हैं, ड्राइव करते हैं तो थोड़ा ध्यान से जाएं। ऐसा भी हो सकता है कि आपका किसी धार्मिक क्षेत्र पे जाने का बहुत मन करे, तो यदि जाना ही है इन 18-19 दिनों में तो खुद ड्राइव करके ना जाएं, कोशिश करें कि कोई और ड्राइव करे या फिर कोई गाड़ी हायर करके या जो भी है अपने आप ड्राइव करके ना जाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इन 18-19 दिन में आपको भाग्य का साथ तो अवश्य मिलेगा, लेकिन घर के बड़ों से, ऑफिस में बॉसेस, मैनेजमेंट से थोड़े वाद विवाद देखने को भी आपको प्राप्त होंगे। तो मिला जुला सा लग रहा है आपके लिए। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको शिवलिंग पर 11 बेलपत्र अर्पण करने हैं 29 या 30 तारीख को, और महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं कर्क यानी कि कैंसर लग्न की तरफ। आपके लिए जब यह युति होगी 29 तारीख को शनि और मंगल की, ये होगी आठवें घर में।
अब आठवें घर में दोनों ही मिला जुला प्रभाव देते हैं। मंगल के भी कुछ अच्छे प्रभाव होते हैं, नकारात्मक भी होते हैं आठवें घर में, और शनि के भी सेम ही हम कह सकते हैं। आपके लिए मंगल होंगे दसवें भाव के स्वामी और पांचवें स्थान के स्वामी। आपके लिए एक तरह के योग कारक ग्रह हैं, वो अष्टम में चले गए हैं, तो ये थोड़ा सा नकारात्मक है। लेकिन यहाँ पर शनि महाराज हैं जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो ये ऐसे देखने को बुरा लगेगा, लेकिन क्योंकि विपरीत राजयोग बन गया, एक ऐसा राजयोग होता है ये जो आज के समय में, कलयुग में, आज के कट थ्रोट कंपटीशन में सबसे महत्वपूर्ण राजयोग होता है। जो नॉर्मल राजयोग बनते हैं उनसे भी कई गुना अच्छा फल दे जाता है विपरीत राजयोग। और आपका ये 18-19 दिन तक, खैर विपरीत राजयोग तो आगे भी रहेगा आपका, लेकिन आपके जब जब मंगल के साथ शनि महाराज बैठेंगे उस समय ये विपरीत राजयोग और फलित होगा। क्योंकि मंगल आपके दसवें घर के स्वामी हैं, तो करियर में इन 18 से 19 दिनों में अचानक से बहुत सारे परिवर्तन आप देखेंगे, पॉजिटिव परिवर्तन होंगे, लेकिन क्योंकि विपरीत राजयोग है तो आपको उसके लिए थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा। यानी कि यदि आप चाहते हैं कि ये जो ऊंच नीच हो रही है, जो अनस्टेबिलिटी आ रही है, जो बदलाव आ रहे हैं करियर में और जो आएंगे इन 18-19 दिनों में, इसमें से यदि आपको कुछ सकारात्मक लेना है, कुछ अचीव करना है, तो उसके लिए आपको अपनी will power बहुत स्ट्रांग रखनी पड़ेगी, आपको एक कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड रखना पड़ेगा, आपको एक एग्रेसिव एटीट्यूड रखना पड़ेगा। कोई भी अपॉर्चुनिटी दिखती है इन 18 से 19 दिन में और आपको बोला जाता है कि भाई क्या आप ये काम कर सकते हो, थोड़ा मुश्किल काम है, तो उस चीज़ से पीछे मत हटिएगा। भले ही वो आपके प्रोफाइल के विरुद्ध हो, भले ही वो आपके पोर्टफोलियो के हिसाब से ना हो, भले ही उसमें मेहनत ज़्यादा हो, कुछ भी ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है उसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा। लेकिन क्योंकि मंगल पांचवें घर के भी स्वामी हैं और शनि के साथ आठवें घर में रहेंगे, तो आपके लव लाइफ के लिए समय थोड़ा सा मिला जुला रहने वाला है। लव लाइफ में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। अकस्मात धन लाभ हो सकता है, ज़रूर होगा, क्योंकि दूसरे भाव को दोनों ही देख रहे हैं। अचानक से पैसा बढ़ सकता है, इंक्रीमेंट हो सकता है, कुछ इंसेंटिव ज़्यादा मिल सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन यही चीज़ फैमिली लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम ला सकता है, क्योंकि कुटुंब स्थान को देख रहे हैं तो घर में किसी सदस्य की अचानक से थोड़ी तबीयत बिगड़ सकती है। तो मिला जुला सा प्रभाव आपके लिए दिख रहा है। करियर में एक कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड रखिएगा, एग्रेसिव एटीट्यूड रखिएगा, आपको कुछ ना कुछ लाभ ज़रूर प्राप्त होगा। अपने खाने पीने पर 18-19 दिन तक ध्यान दीजिएगा। कुछ भी ऐसा खाना मत खाइएगा जिससे आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स हों, वरना कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा ही हो सकती है। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक कराना है और करना है। साथ ही में आपको शिवलिंग पर कुछ बेल पत्र अर्पण करने हैं और वहाँ बैठकर आपको ओम नमः शिवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। यही आपके लिए सबसे अच्छा उपाय रहेगा। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए जो ये युति होगी ये सातवें घर में होगी। अब ये मिला जुला प्रभाव देगी। क्यों? एक तो मंगल है, मंगल आपके लिए अच्छे ग्रह हैं, शुभ ग्रह हैं, लेकिन शनि भी यहाँ पर जब आ जाएंगे 29 तारीख को तो शनि महाराज उनकी शुभता में थोड़ी कमी अवश्य लाएंगे। जैसा मैंने शुरू में ही बताया था, दोनों ही एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं। शनि महाराज आपके लिए सातवें भाव के ही स्वामी हैं, अपनी राशि में बैठेंगे तो वो कोशिश करेंगे कि मंगल के स्वामित्व को चुनौती दें, क्योंकि यहाँ पे शनि महाराज ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, अपनी मूल त्रिकोण राशि में है और यहाँ पर दिग्बली भी होते हैं। सातवें भाव में शनि महाराज होते हैं दिग्बली, तो ये भी आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। वैसे शनि महाराज के आपके लिए कुछ अच्छे प्रभाव भी होंगे, बिजनेस के लिए कुछ स्थिरता दे सकते हैं, लेकिन सोशल लाइफ में, पब्लिक लाइफ में ये जो 18-19 दिन है ये अच्छे नहीं हैं। क्यों? क्योंकि दोनों साथ में बैठे हैं। आपके सोशल लाइफ में कई लोगों से झगड़े हो सकते हैं, वाद विवाद हो सकते हैं, आपकी इमेज पे एक कोई दाग लगाने की कोशिश कर सकता है जानबूझकर, आपके अच्छे बर्ताव को भी नज़रअंदाज किया जा सकता है और आपके नकारात्मक चीज़ों को ही लोग देखेंगे। हर व्यक्ति में अच्छे पॉइंट्स होते हैं, नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं। आपका अच्छा समय चलता है तो सब आपके अच्छे पॉइंट्स ही देखते हैं, और जब आपका गलत समय, समय चलता है तो आप कितने भी अच्छे काम कर लीजिए, आपने एक गलत बात बोल दी वही लोग पकड़ के बैठ जाते हैं। आप 100 अच्छी बातें बोल दें, एक गलत शब्द बोल दिया तो वही लोग पकड़ के बैठ जाते हैं। ऐसा ही कुछ समय आपका चलेगा 17 तारीख तक। थोड़ा सा धैर्य रखें, स्पेशली अपनी सोशल लाइफ में। मैरिड लाइफ के लिए ये जो योग है ये अच्छा नहीं है। दोनों ही उग्र स्वभाव के ग्रह हैं, मंगल काफ़ी उग्र हैं, मंगल दोष भी आपका रहेगा 17 तारीख तक, और शनिदेव जब 29 तारीख को यहाँ पे आएंगे तो इस मंगल दोष को और उग्र कर देंगे। तो मैरिड लाइफ के लिए तो ये जो 17 तारीख तक का समय है, 29 तारीख से, 29 अप्रैल से 17 मई, ये अच्छा नहीं है। इसमें जितना धैर्य बना सकते हैं उतना रहें, धैर्य बना के रखें, ज़्यादा बातचीत ना करें। फिजिकल कंपैटिबिलिटी में प्रॉब्लम आएगी, इमोशनल कंपैटिबिलिटी में अवश्य प्रॉब्लम आएगी। तो मैरिड लाइफ के लिए जो समय है ये अच्छा नहीं है। यदि आप कोई बिजनेस करते हैं तो उसमें अचानक से कभी-कभी भाग्य साथ दे सकता है, लेकिन 17 तारीख तक कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट का निर्णय ना लें अपने बिजनेस में। यदि लग रहा है कि हाँ भाई पैसा तो आएगा इसके लिए, लेकिन थोड़ा पैसा लगाना भी पड़ेगा, थोड़ा इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा, तो 17 तारीख तक का वेट कर लें। उसके बाद इन्वेस्टमेंट पे अपने आप ध्यान दे सकते हैं, उसके बाद आपको लाभ ज़रूर होगा। क्योंकि दोनों ही आपके लग्न को भी देखेंगे। आपका लग्न जो है वो सिंह है, उग्र स्वभाव की राशि है, अग्नि तत्व की राशि है, तो ये दोनों ही मिलकर आपके गुस्से को और बढ़ाएंगे। जो लियो लग्न के जातक हैं उनका गुस्सा 17 तारीख तक अपने चरम सीमा पर रहेगा, तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। ऐसा इसलिए भी है कि एक तो आपके लग्न के स्वामी भी 15 तारीख तक उच्च के रहेंगे। जब सूर्य लग्न के स्वामी होते हैं और उच्च के रहते हैं, सूर्य भी एक काफ़ी एग्रेसिव ग्रह है, उनका अपना तत्व ही अग्नि तत्व है। तो ये तीन चार चीज़ें मिलके आपके एग्रेशन को बहुत बढ़ाने वाली है। अपने एग्रेशन पर कंट्रोल रखिएगा, वरना ये जो 17-18 दिन है ये आपके लिए थोड़े भारी पड़ने वाले हैं। आपके लिए उपाय क्या रहेगा? उनतीस या 30 तारीख को शिव मंदिर में जाएं, शिवलिंग जहाँ पे है, चंदन घिसें, यूजुअली हर शिव मंदिर में होता है। शिवलिंग का अच्छी तरह से पहले जलाभिषेक करें, उसके बाद शिवलिंग पर चंदन का विलेपन करें और वहाँ बैठकर आपको महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है। यही आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो लग्न की तरफ। आपके लिए जब शनि महाराज 29 तारीख को कुंभ में प्रवेश करेंगे, मंगल और शनि की युति होगी और वह युति होगी छठे भाव में। छठे भाव में मंगल का बैठना अच्छा होता है। शनि का भी बहुत नकारात्मक प्रभाव तो नहीं होता, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन जब जो जब दोनों ही साथ में बैठ रहे हैं तो सबसे बड़ा जो बदलाव आपके स्वभाव में आएगा वो है उग्रता। छठा भाव वैसे भी थोड़ा गुस्से के लिए देखा जाता है और क्योंकि मंगल है, शनि है, तो आपका एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा बढ़ेगा। लेकिन जो यहाँ पे बैठ के ग्रह एग्रेशन देते हैं वो एग्रेशन से ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होता है, इरिटेशन होता है। आप 17 तारीख तक अपने आप को बहुत इरिटेटेड पाएंगे, छोटी-छोटी चीज़ों पर इरिटेटेड हो जाएंगे, छोटी-छोटी चीज़ों पर फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। चीज़ों को जब आपको एनालाइज करना होगा और कुछ भी आपको जब समझ नहीं आएगा तो वहाँ पे भी फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। तो जो सबसे नकारात्मक चीज़ आपके लिए 17 तारीख तक रहेगी वो है फ्रस्ट्रेशन, एग्रेशन, इरिटेशन। और इन तीनों चीज़ों का आपके हर चीज़ पर, हर लाइफ के एस्पेक्ट पर एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। तो सबसे पहले तो आपको ये सलाह दूंगा कि इन 17-18 दिन थोड़ा मेडिटेशन बढ़ा दीजिएगा, थोड़ा ध्यान बढ़ा दीजिएगा। कभी भी लगता है कि फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं तो उस सिचुएशन से थोड़ी देर के लिए दूर हट जाइएगा, वरना ये प्रॉब्लम आपके लिए काफ़ी बढ़ती चली जाएगी। एक अच्छी चीज़ है कि शनि महाराज यहाँ पर बना रहे हैं विपरीत राजयोग और मंगल भी बना रहे हैं विपरीत राजयोग, क्योंकि शनि महाराज छठे भाव के स्वामी हैं, छठे में ही हैं, मंगल आठवें भाव के स्वामी हैं, छठे में हैं, दोनों ही बना रहे हैं विपरीत राजयोग। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
एग्रेशन तो रहेगा, लेकिन कुछ आपके जो पैसों से संबंधित काम अटक रहे थे, किसी ने पैसा नहीं दिया था तो वहाँ से पैसा आ सकता है। कुछ कानूनी काम आपके अटक रहे थे, वो काम आपके पूरे हो सकते हैं। पर्सनल लाइफ में ये जो योग है ये प्रॉब्लम देगा, लेकिन क्योंकि छठा भाव दो छः दस का पार्ट है, यानी कि अर्थ त्रिकोण का पार्ट है, तो पैसा आएगा, करियर में आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। करियर में आप बहुत अथॉरिटी में रहेंगे, हर काम अपनी पूरी अथॉरिटी से कर पाएंगे, लेकिन पर्सनल लाइफ में इसका थोड़ा विपरीत हो सकता है, अपने ही डिसीजंस को थोड़ा आप क्वेश्चन करेंगे, तो थोड़ा मिला जुला सा प्रभाव दिख रहा है। मंगल क्योंकि आपके लिए तीसरे भाव के भी स्वामी हैं, तो आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा अपने भाई बहनों से संबंधों पर काम करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में उनसे कुछ वाद विवाद बढ़ सकते हैं, और ऑलरेडी यदि वाद विवाद चल रहे थे तो वो चीज़ और एग्रेसिव हो सकती है। तो कोशिश कीजिएगा कि इन आने वाले सत्रह अठारह दिनों में एक तो बहस ना हो उनसे, और यदि जो भी प्रॉब्लम आ रही थी उसको धीरे धीरे करके सॉल्व करने की कोशिश करेंगे अपने भाई बहनों से, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो थोड़ा मिश्रित सा रहेगा आपके लिए फल आ, मंगल और शनि की युति का। आपको उपाय क्या करना है, आपको उनतीस या तीस तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाना है, शिवलिंग पर थोड़ा सा शहद अर्पण करना है और वहाँ बैठकर आपको शिव पंचाक्षर स्तोत्र को एक बार सुनना है। उसका पाठ कर सकते हैं स्वर के साथ, उच्चारण के साथ तो करिएगा, वरना केवल सुनिएगा, यही आपके लिए उपाय रहेगा। अब चलते हैं तुला यानी कि लिब्रा लग्न की तरफ। आपके लिए जब उनतीस तारीख को Shani mangal yuti होगी, वो होगी पांचवें घर में। पांचवें घर में वैसे दो पाप ग्रहों का आना थोड़ा नकारात्मक तो होता है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे आपकी थिंकिंग पर भी एक नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। लेकिन यदि हम दोनों ग्रहों को देखें तो उसमें एक है शनि जो आपके योग कारक ग्रह हैं, और दूसरे हैं मंगल जो आपके लिए धन भाव के स्वामी हैं और सातवें घर के स्वामी हैं जो कि केंद्र स्थान है। तो उनका जो अपना नेचर है उसका प्रभाव भी देंगे और अपने स्वामित्व का भी प्रभाव देंगे। तो थोड़ा आप फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे, थोड़ा एग्रेशन आपके स्वभाव में ज़्यादा रहेगा। इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी लव लाइफ पर पड़ सकता है। तो उनतीस अप्रैल से सत्रह मई तक का जो समय है ये आपकी लव लाइफ पर थोड़ा भारी पड़ेगा। काफ़ी गुस्सा रहेगा आप दोनों के बीच में ही, आपकी तरफ से गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा, आपकी वाणी में एक उग्रता रहेगी। आप भले ही कोशिश ना करें लेकिन आपकी वाणी आपके पार्टनर को चुभेगी। कई वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, अपने फ्यूचर को लेकर काफ़ी परेशान रह सकते हैं। और क्योंकि मंगल सातवें भाव के स्वामी हैं तो मैरिड लाइफ पर भी इसका थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि शनि के साथ हैं। तो जो अगले अठारह उन्नीस दिन है सत्रह मई तक, आपको अपनी मैरिड लाइफ और रिलेशनशिप को थोड़ा संभाल के रखना है।
जहाँ तक हो सके वहाँ पे चीज़ों को रिलैक्स रखें। कहीं भी आपको लगता है कि हाँ भाई इस बात पर बहस हो सकती है, वो बात छेड़नी ही नहीं, क्योंकि एक बार वो बात आपके मुंह से निकल गई, उसके बाद उस पर जो लड़ाई होगी, उस पर जो झगड़े होंगे, वो आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो 17 तारीख तक इस बात का संयम आपने बना रख, बना के रखना है। जो लोग बिजनेस करते हैं समय अच्छा रहेगा, क्योंकि मंगल धन भाव के स्वामी हैं और सातवें घर के स्वामी हैं और एक लक्ष्मी स्थान में बैठे हैं और शनि के साथ बैठे हैं, जो कि योग कारक है। तो जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए 17-18 दिन बहुत अच्छे रहेंगे। शेयर मार्केट से बहुत पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि मंगल एक लॉजिकल ग्रह है, लॉजिक्स देते हैं आपको, लॉजिकल थिंकिंग देते हैं, एनालिसिस कैपेबिलिटी देते हैं, और शनि के साथ हैं, जैसा मैंने कहा योग कारक है, तो पैसा शेयर मार्केट से बहुत कमा सकते हैं। करियर हो, बिजनेस हो, उसके दोनों के लिए ही ये समय अच्छा रहेगा। हाँ, जहाँ अगर आप जॉब करते हैं तो आपके जॉब में, आपके कार्य क्षेत्र में कुछ लोग जानबूझकर विघ्न उत्पन्न करेंगे, कुछ लोग जानबूझकर रुकावटें उत्पन्न करेंगे 17 तारीख तक। वो चाहेंगे कि आपके काम ढंग से ना बने, इसके लिए भी तैयार हो जाइएगा। तो मिला जुला सा प्रभाव रहेगा मैरिड लाइफ के लिए, रिलेशनशिप के लिए थोड़ा टेस्टिंग समय होगा। आपको उपाय क्या करना है, आपको 29 या 30 तारीख को शिव मंदिर जाना है। शिवलिंग पर आपने चंदन का विलेपन करना है, थोड़ा चंदन घिसिएगा, जो पेस्ट बनता है उसको चंद, शिवलिंग पर लगाइएगा और वहाँ बैठकर आपको ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक लग्न की तरफ। आपके लिए जब शनि मंगल की युति होगी 29 तारीख को, तो वो युति होगी चौथे घर में। अब मंगल खुद आपके लग्न के स्वामी हैं और शनिदेव के साथ बैठेंगे। शनिदेव यहाँ पे अपनी ही राशि में होंगे तो वो थोड़ा डोमिनेट करेंगे, वो थोड़े ज़्यादा स्ट्रांग होंगे। मंगल दिग्बल पूरा लूज़ कर चुके होंगे, क्योंकि 10वें घर में दिग्बल ही होते हैं और चौथे घर में आके दिग्बल पूरा लूज़ कर जाते हैं। साथ ही में मंगल आपके लग्न के स्वामी तो हैं, लेकिन छठे भाव के भी स्वामी हैं, तो ये थोड़ा मिला जुला सा प्रभाव आपके लिए रहेगा। शनि आपके लिए चौथे भाव के स्वामी हैं, जैसा मैंने बताया, और तीसरे भाव के स्वामी हैं। तो अब होगा क्या कि जो 17-18 दिन है ये फैमिली लाइफ में थोड़े से ट्रबलसम रहेंगे। हर व्यक्ति आपके घर में अपने आप को ऊंचा दिखाना चाहेगा। सपोज आपके घर में 4 से 5 एडल्ट लोग रहते हैं, बच्चों की बात नहीं कर रहा, एडल्ट हैं, सब 20-22 से ऊपर हैं, तो हर कोई चाहेगा कि चीज़ें उनके हिसाब से चलें। हर कोई ये स्थापित करने की कोशिश करेगा कि मैं ही बेटर हूँ, मेरे ही डिसीजन इस घर में चलने चाहिए, अगर मेरे डिसीजन नहीं चले तो मैं कुछ और नहीं होने दूंगा। ऐसी स्थिति आपके घर में, आपकी फैमिली लाइफ में रहने वाली है। एक उच्चाट सा माहौल रहेगा। घर के बाहर अच्छा फील करेंगे, लेकिन जैसे ही घर में आएंगे तो किसी से बात करने का दिल नहीं करेगा, जब बात होगी तो बहस होगी। तो फैमिली लाइफ के लिए जो 17-18 दिन है, मंगल शनि जब साथ में रहेंगे, थोड़े प्रॉब्लमेटिक रह सकते हैं।
थोड़ा आपने ध्यान देना है। जब ये दोनों साथ में चौथे घर में होते हैं तो थोड़ा बहुत एक्सीडेंट का योग भी बनता है। आ, मैंने पिछले महीने भी बताया था कि ये चीज़ हो सकती है। मुझे कुछ लोगों के व्हाट्सएप भी आए हैं, उन्होंने बताया था कि आप कि गुरुजी आपने बताया था और हमारा एक्सीडेंट होते होते बचा था। तो ये चीज़ यदि आपके मन में रहेगी कि हाँ भी योग हैं, तो आप ड्राइव भी बहुत ध्यान से करेंगे। ये व्यक्तियों के ऊपर होता है कि वो प्रिडिक्शन को किस वे में ले सकते हैं। अगर मैं कुछ नकारात्मक बताता हूँ तो उसमें मुझे आनंद प्राप्त नहीं होता, लेकिन वो आपके ही भलाई के लिए है कि आपने सुन लिया कि भाई हाँ एक्सीडेंट के योग हैं तो गाड़ी आप ढंग से चलाएंगे। मुझे कम से कम पाँच से छः लोगों के व्हाट्सएप आए हैं जब मैंने बताया था कि ऐसा हो सकता है, और मंथली प्रिडिक्शन में मैंने बताया था एक बार, तो मुझे अच्छा भी लगा कि लोग इस चीज़ को थोड़ा सीरियसली भी लेते हैं। तो थोड़ा सा इस चीज़ को आपने भी सीरियसली लेना है। यदि आप प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाहते थे तो उसके लिए समय अच्छा रहेगा, मनचाही प्रॉपर्टी आपको प्राप्त हो सकती है। आ, लेकिन जब वो खरीदने जाएंगे तो डॉक्यूमेंट्स बहुत ढंग से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आगे चलकर डॉक्यूमेंटेशन में कुछ प्रॉब्लम आ जाए। किसी एडवोकेट को या जिसको भी उस चीज़ में पूरी नॉलेज है उनको साथ में लेके जाइएगा, या कुछ डॉक्यूमेंट साइन करने हैं तो उनके आ, उस सुपरविजन में ही आपको वो चीज़ करनी है। तो फैमिली लाइफ के लिए ये समय बहुत अच्छा नहीं रहेगा। जो प्रोफेशनल लाइफ है उसमें थोड़ा बहुत कुछ अच्छा हो सकता है। वर्क सेटिस्फेक्शन की फीलिंग रहेगी, आप कुछ ऐसा काम कर पाएंगे जिससे आपको थोड़ा आनंद की अनुभूति होगी। लेकिन फैमिली लाइफ के लिए थोड़ा सा टेस्टिंग समय होगा सत्रह तारीख तक। उसके बाद मंगल राशि परिवर्तन करके निकल जाएंगे, उसके बाद थोड़ी राहत आ सकती है। आपको उपाय क्या करना है, आपको उनतीस या तीस तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है और वहाँ बैठकर आपको ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस लग्न की तरफ। आपके लिए जो मंगल शनि की युति होगी ये होगी आपके तीसरे भाव में। तीसरे भाव में वैसे दोनों ही अच्छे प्रभाव देते हैं, क्योंकि उग्र स्वभाव के ग्रह हैं। तीन छः दस ग्यारह ये जो उपचय स्थान होते हैं इसमें उग्र स्वभाव के ग्रह अच्छा प्रभाव दे देते हैं। अब आपके तीसरे स्थान में दोनों के दोनों बैठेंगे तो इसके ज़्यादातर जो असर होंगे वो अच्छे ही होंगे। आ, आपके अंदर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग will power होगी। इन सत्रह से अठारह दिनों में आपको कोई चीज़ रोक नहीं पाएगी, क्योंकि कुछ भी रुकावटें आती हैं आप उनको इतनी अच्छी तरह से हैंडल कर लेंगे। कोई प्रॉब्लम्स आती हैं, आपका will power इतना स्ट्रांग होगा कि आप उसका सॉल्यूशन निकाल कर ही रहेंगे। यह आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि तीसरे भाव में है तो भाई बहनों से संबंध बिगड़ेंगे।
काफ़ी वाद विवाद हो सकते हैं पैसों को लेकर, प्रॉपर्टीज़ को लेकर, स्पेशली जो लोग साथ में काम करते हैं, साथ में बिजनेस करते हैं, कुछ भी साथ में करते हैं, भाई बहन, कज़िन्स, तो थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं। दोस्तों के साथ भी मनमुटाव इन 17-18 दिनों में आपका हो सकता है। आपका मन करेगा कहीं यात्रा पे जाने का, क्योंकि कभी-कभी इतना उलझ जाएंगे चीज़ों में, will power तो अच्छी रहेगी लेकिन प्रॉब्लम्स भी थोड़ी आएंगी, उनको सुलझाते सुलझाते इतना उलझ जाएंगे कि दिल करेगा कि एक दो दिन कहीं ब्रेक के लिए किसी छोटी मोटी जगह पर, किसी हिल स्टेशन पर, किसी भी टूरिस्ट स्पॉट पर चले जाएं। यदि मौका मिलता है तो चले जाइएगा, उससे आपका माइंड काफ़ी फ्रेश हो जाएगा। मंगल आपके लिए पांचवें स्थान के स्वामी हैं, जो कि एक लक्ष्मी स्थान है, और शनि महाराज आपके लिए धन भाव के स्वामी हैं। अब ये जो योग तीसरे स्थान में हो रहा है, ये साफ बता रहा है कि इनकम के सोर्सेस नए आपके लिए बन सकते हैं। ये डायरेक्ट पैसा नहीं देता, लेकिन इनकम के सोर्सेस कुछ नए आपके लिए बन सकते हैं, या फिर आप अपनी हॉबीज़ से या पार्ट टाइम भी कुछ इस समय में पैसा अर्जित कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको अपने पिताजी की सेहत का ध्यान देना चाहिए। साथ ही में यदि आपके अपने पिताजी से संबंध थोड़े बिगड़ गए हैं तो उस चीज़ के लिए जो 17-18 दिन है वो थोड़े नकारात्मक हो सकते हैं। अगर ऑलरेडी प्रॉब्लम्स चल रही हैं संबंधों में तो ये 17-18 दिन काफ़ी भारी रहने वाले हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी वाद विवाद आपके अपने पिताजी से हो सकते हैं। तो मिला जुला सा प्रभाव रहेगा, लेकिन ज़्यादातर देखें तो अच्छा ही रहेगा आपके लिए। Will power बहुत स्ट्रांग रहेगी, उसका भरपूर प्रयोग आप कर पाएंगे। आपके लिए उपाय ये है कि 29 या 30 तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर आपने अष्टगंध का विलेपन करना है। अष्टगंध एक पाउडर होता है जिसमें 8 तरह की अलग अलग चीज़ों का पाउडर होता है। आराम से कहीं भी मिल जाता है, किसी भी जहाँ पे पूजा की सामग्री मिलती है। इन केस आपको अष्टगंध नहीं मिलता तो आप चंदन का विलेपन कीजिएगा और उसके बाद वहाँ बैठकर आपको महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है। आप चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर लग्न की तरफ। आपके लिए ये जो शनि मंगल की युति होगी ये होगी दूसरे भाव में यानी कि धन स्थान में, और ये आपके लिए अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग धन योग बन रहा है। शनि धन स्थान के स्वामी हैं, लग्न के भी स्वामी हैं, धन स्थान में बैठे हैं। मंगल लाभ स्थान के स्वामी हैं। जो मेरे साप्ताहिक राशिफल की वीडियोस देखते हैं उनको पता होगा, मैं कई बार बताता हूं कि जब भी इन दोनों स्थानों का योग होता है तो उच्च कोटि का धन योग बनता है। तो 17-18 तारीख तक आपके लिए बहुत अच्छा धन योग है। इस समय का आपको लाभ उठाना है। पैसा कई जगहों से आ सकता है, सेविंग्स बढ़ेगी, आठवें घर पर दृष्टि है, कुछ प्रॉपर्टी संबंधित पैसा अटक रहा था, कोई प्रॉपर्टी बेचनी थी नहीं बिक रही थी, अचानक से कोई ग्राहक आपको मिल सकता है। कुछ एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी नहीं मिल रही थी, उसका कुछ वाद विवाद चल रहा था, आ, नाम नहीं हो रही थी, वसीयत में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, ये सारी प्रॉब्लम्स भी आपकी सॉल्व हो सकती है। तो पैसों के हिसाब से तो ये समय आपका बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसका लाभ उठाइएगा। प्रॉपर्टी से लाभ आपको अवश्य मिलेगा क्योंकि मंगल चौथे भाव के स्वामी है, वहाँ से ग्यारहवें में बैठे हैं यानी कि दूसरे घर में, तो प्रॉपर्टी से आपको काफ़ी लाभ होगा, पैसा ज़रूर आएगा। शनि आपके लिए लग्न के स्वामी हैं, तो आप अपनी वाणी से कुछ पैसा भी अर्जित कर सकते हैं, लेकिन वाणी थोड़ी कड़वी हो जाएगी। जहां आपकी वाणी में प्रोफेशनल लाइफ में, सोशल लाइफ में एक अट्रैक्शन रहेगा, आप लोगों को मोहित कर लेंगे अपनी बातों से, वहीं इस वाणी का सत्रह तारीख तक आपकी पर्सनल लाइफ पर एक नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। जहां बाहर के लोग आपकी बातों से बहुत प्रभावित हो जाएंगे, वहीं जब आप यही बातें अपने पर्सनल लाइफ में करेंगे, अपने फैमिली में करेंगे, तो वो लोग आपकी बातों से प्रभावित तो दूर की बात, वो आपकी बातों से थोड़ा चिढ़ जाएंगे। तो ये मिला जुला सा प्रभाव है, क्योंकि ये कुटुंब स्थान है तो घर में किसी सदस्य की तबीयत थोड़ी बिगड़ सकती है। तो आपके लिए वैसे अच्छा ही है, भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी, लेकिन घर में किसी सदस्य की तबीयत का बिगड़ना ये आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। आपको उपाय क्या करना है, आपको उनतीस या तीस तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग का आपको दही से अभिषेक करना है। पहले जल से अभिषेक कीजिएगा, फिर दही से अभिषेक कीजिएगा, फिर उसके बाद दोबारा जल से अभिषेक कीजिएगा। इसी तरह से करना है, दही लगा हुआ छोड़ के मत आइएगा। उसके बाद आपको वहाँ बैठकर शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है, यही उपाय रहेगा आपके। अब चलते हैं कुंभ लग्न की तरफ। आपके लिए जब शनि मंगल की युति होगी तो होगी आपके लग्न में ही, प्रथम स्थान में ही, और सत्रह तारीख तक ये युति बनी रहेगी। शनि मंगल जब भी लग्न में बैठते हैं एक साथ तो सबसे पहली चीज़ जो होती है वो है व्यक्ति का स्वभाव बहुत उग्र हो जाता है। जब भी शनि मंगल लग्न में होते हैं, सप्तम में होते हैं, पंचम में होते हैं, छठे में होते हैं या लग्न के स्वामी के साथ होते हैं, चंद्र पे दोनों का प्रभाव रहता है, तो अपने आप ही एग्रेशन आ जाता है। तो ये एग्रेशन आपको बहुत तंग कर सकता है, क्योंकि इसके कारण कुछ गलत निर्णय भी ले सकते हैं, फैमिली लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है, पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम आ सकती है और प्रोफेशनल लाइफ पे भी इसका थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है। वैसे प्रोफेशनल लाइफ में इसका कुछ अच्छा प्रभाव भी रहेगा, क्योंकि मंगल आपके दसवें भाव के स्वामी हैं और लग्न में बैठे हैं, तो राजयोग तो वो बना ही रहे थे ऑलरेडी, और जब शनि उनके साथ आ जाएंगे तो और एक राजयोग बन जाएगा, क्योंकि लग्न के स्वामी का लग्न में होना ही राजयोग होता है और सस राजयोग भी बना रहे हैं, सस महापुरुष योग भी बना रहे हैं।
तो ये करियर में आपके लिए कुछ अच्छा भी देके जाएगा, लेकिन करियर में थोड़ा एग्रेशन भी रहेगा, तो ये थोड़ा नकारात्मक आपके लिए रहेगा। लेकिन ओवरऑल आपके पूरे स्वभाव में बहुत एग्रेशन रहेगा, क्योंकि दोनों मिलकर सप्तम स्थान को देख रहे हैं, तो शादीशुदा जीवन के लिए ये समय अच्छा नहीं रहेगा। ये जो सत्रह अठारह दिन है शादीशुदा जीवन के लिए बहुत सेंसिटिव समय है। ऑलरेडी प्रॉब्लम्स चल रही थी तो वो और उग्र स्वभाव की हो जाएंगी। जिनकी शादी एकदम टूटने के कगार पर पहुंच चुकी थी उनके लिए समय बहुत नकारात्मक रहने वाला है, उनके लिए बहुत प्रॉब्लम्स होंगी। थोड़े खर्चे भी आपके बढ़ेंगे, क्योंकि शनिदेव वैसे तो लग्न के स्वामी है, लेकिन बारहवें के भी स्वामी है, उसका प्रभाव भी आएगा। और मंगल जब साथ में हो जाते हैं और लग्न पे प्रभाव रहता है तो बेफिजूल का खर्चा कभी-कभी आप करेंगे। फ्लो में आके खर्चा कर दिया, अचानक से देखा कि कोई चीज़ पसंद आ गई उस पर खर्चा कर दिया, कोई आपको टोके कि भाई खर्चा मत करो तो तब तो खर्चा और करेंगे, तो थोड़ा खर्चा आपका इस समय में बढ़ेगा। लेकिन प्रोफेशनली कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है, बिजनेस में भी कुछ थोड़ा बहुत अच्छा हो सकता है, लेकिन फैमिली लाइफ यानी कि पति पत्नी के बीच में जो रिलेशनशिप है उसमें थोड़ा इसका नकारात्मक प्रभाव रहेगा। आपको उपाय क्या करना है, आपको उनतीस या तीस तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर चंदन का विलेपन करना है और वहाँ बैठकर आपको महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना है। आप चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन लग्न की तरफ। आपके लिए जब उनतीस तारीख को ये युति होगी शनि मंगल की, तो ये होगी बारहवें स्थान में। अब मंगल आपके लिए शुभ ग्रह है, बारहवें स्थान में जाकर थोड़ा उनका कारकत्व तो कम होगा, और शनि महाराज आपके लिए मिले जुले प्रभाव देते हैं, लेकिन शनि महाराज बारहवें स्थान में होंगे तो विपरीत राजयोग बनाएंगे। और मंगल क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो आप देखेंगे ये सत्रह अठारह दिनों में कुछ आपके लिए ऐसा हो सकता है जिसके बारे में आपने उम्मीद छोड़ दी थी, आपको लगा था कि अब ये काम मेरा हो ही नहीं सकता। अचानक से इन सत्रह से अठारह दिनों में उन कार्यों के लिए योग बनेंगे और उसको देखकर थोड़ा आप हैरान हो जाएंगे। कुछ ऐसे काम की आपने सोचा था कि चलो भाई इसको भूल ही जाओ, अब ये हो ही नहीं सकता। कुछ ना कुछ ऐसा काम आपका अचानक से बन सकता है, क्योंकि शनिदेव विपरीत राजयोग बहुत स्ट्रांग बना रहे हैं अपनी मूल त्रिकोण राशि में, और सत्रह अठारह तारीख तक मंगल का भी साथ मिलेगा। मंगल आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो ये अच्छा है। कोई कोर्ट केस चल रहा था आपका, कानूनी कार्रवाई चल रही थी, वो भी आगे की तरफ बढ़ सकती है, क्योंकि दोनों मिलकर छठे भाव को देखेंगे, ये भी अच्छा है। लेकिन थोड़े खर्चे बढ़ सकते हैं, क्योंकि मंगल धनभाव के स्वामी है, बारहवें में बैठे हैं, यानी कि खर्चे बढ़ेंगे। लेकिन उन खर्चों को आप कंट्रोल करने का भी सामर्थ्य रख सकते हैं, रखेंगे, कोशिश करेंगे कि खर्चे कंट्रोल हों, पूरे नहीं कर पाएंगे, लेकिन टेन ट्वेंटी थर्टी परसेंट तक तो आप अपने खर्चों को कंट्रोल कर लेंगे। शनि आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है और बारहवें घर में बैठे हैं, यानी कि बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं, एम एन सीज़ में काम करते हैं, फॉरेन एक्सचेंज में काम करते हैं, या बाहर ही, देश से बाहर ही पैसा कमाते हैं, दे, देश से बाहर ही आप जॉब करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं देश से बाहर, कंसल्टेशन देते हैं देश के बाहर, तो आपके लिए समय बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे धन भाव के स्वामी यानी कि मंगल और लाभ स्थान के स्वामी शनि दोनों का ही योग हो रहा है और हो रहा है बारहवें स्थान में। ये एक तरह का धन योग है, बहुत उच्च कोटि का तो नहीं कहूँगा क्योंकि बारहवें में हो रहा है, लेकिन फिर भी एक तरह का धन योग है, तो बाहर से पैसा आपको बहुत आएगा। वैसे भी मैंने देखा है मीन लग्न मीन राशि के जातक बाहर से संबंधित काम करते ही हैं। कई एक बहुत ही बड़ी परसेंटेज में इन लोगों को मैंने देखा है कि या तो एमएनसी में काम करते हैं या फॉरेन से संबंधित कुछ काम करते हैं, कंसल्टेशन बेस्ड कुछ काम करते हैं, क्योंकि स्वभाव ही ऐसा होता है। गुरु की राशि है, गुरु का लगना है, तो कंसल्टेशन देना इनका काम होता है, टीचिंग इनका काम होता है। तो बाहर से संबंधित आप कुछ काम करते हैं तो ये आपके लिए सत्रह अठारह दिन बहुत अच्छे जाने वाले हैं। एक चीज़ कहूँगा कि सेहत पर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि दोनों मिलकर छठे भाव को देख रहे हैं तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स होंगे और सेहत थोड़ी आपका साथ कम देगी, तो इसका आपने ध्यान देना है। आपके लिए उपाय क्या है, आपको उनतीस या तीस तारीख को किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग का आपने पहले दूध से अभिषेक करना है और उसके बाद आपको शिवलिंग पर चंदन का विलेपन करना है और वहाँ बैठकर ओम शंकराय नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। यही आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा। तो ये था शनि और मंगल की युति पर एक राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।